हाय गाइस, दिवाली के बाद आपको फिर हमारी नर्सरी के अंदर लेके जा रहा हूँ। तो दोस्तों वीडियो स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि आज हम आपको Azzillia के बारे में, रिपोर्टिंग के बारे में एक नया वीडियो लेके आया हूँ। बहुत दिनों बाद आज फिर ये मौका मिला है आप लोगों को ये वीडियो दिखाने का। तो दशहरा और दिवाली दोनों पूरा हो चुका है, तो हमेशा की तरह आप हमारा दैनिक काम जो नर्सरी के प्लांट को देखभाल करना होता है, तो आज हम आपको हमारी नर्सरी के अंदर लेके जा रहा हूँ। तो अभी हमारा दार्जिलिंग में बहुत अच्छा मौसम हुआ है, तो अगर आप लोगों को यहाँ आकर इन नज़ारों को, इन खूबसूरत वादियों को देखना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर आकर नर्सरी से प्लांट खरीद सकते हैं। साथ साथ में इन माउंट माउंट एवरेस्ट का जो खूबसूरत नज़ारा है वो भी देखने को मिलेगा। तो फटाफट दिए गए नंबर पर आप संपर्क करके कुछ भी, किसी भी प्रकार की प्लांट की आवश्यकता हो तो वो कल करके हमें पता लगा के आप मंगवा सकते हैं या आके ले जा सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको हमारा जो Azzillia जो प्लांट है उसमें रूट आना शुरू हो चुका है, तो उसको हम पिछले दिनों से हम उसको रिपोर्टिंग कर रहे हैं। तो आज का video में आपको ये रिपोर्टिंग किया हुआ वीडियो तैयार करके यूट्यूब चैनल में डाल रहा हूँ। तो अगर आप लोगों ने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमें और ऐसी वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिले। तो चलिए, ये रहा Azzillia, तो इसमें बहुत मजबूती से जड़ आना शुरू हो चुका है। तो इसको हम दो इंच के पॉट में डालने जा रहा हूँ। ये प्लांट में दो ढाई महीने में जड़ आना शुरू हो जाता हो जाता है। तो तीन महीने के अंदर अंदर हम ये Azzillia को कटिंग करने के बाद तीन महीने के अंदर अंदर हम इसको दूसरा पॉट में रिपोर्टिंग कर देंगे और तीन महीने चार महीने बाद फिर ये तैयार होके एक खूबसूरत बुश तैयार हो जाएगा। तो Azzillia को कटिंग से बाहर निकालने का सही तरीका देखिए। हम मट पॉट उठाते हैं, उसको चारों तरफ हल्का सा मारते हैं ताकि वो जो टाइट हमारा जो ये पॉट में डाला हुआ रेत होता है वो बहुत टाइट होता है। तो वो टाइट होने के बाद हम ऐसे ऊपर से इस प्लांट को खींचेंगे तो वो जड़ टूट जाएगा। तो साइड साइड में हम हिलाने से ये हिल जाता है, तो वो जो बलुआ है वो नाजुक होता है, तो निकालने में बहुत आसान होता है। तो आप लोगों को, को भी अगर Azzillia का प्लांट निकालना है, कटिंग करना है, तो इस तरह से जो video में हमने आपको दिखाया है उसी तरह से कीजिए। तो और ये जो हमारा ये ऊपर का जो बालुआ होता है उसमें तीन महीने तक बाहर होने से, धूल मिट्टी आने से इसमें फंगस आता है। तो इसको ऊपर ऊपर का हिस्सा हम इन पन्नी में डालेंगे, जो बाकी नीचे आधा होता है उसको ऐसे छोड़ देंगे। और ये जो पन्नी में डाला हुआ है उसको धूप में सुखा के फिर हम साफ पानी से धोएंगे। फिर इस आधा जो पट डाला हुआ है उसमें भर के रखेंगे। तो अगला जो कैमिलिया होता है या गोलक्रिस होता है या कोई भी प्लांट होता है, हम इसी के ऊपर फिर कटिंग डालेंगे। तो देखिए इसमें हमने टेन परसेंट बालुआ डाला है, रेत डाला हुआ है, और बीस परसेंट मट्टी डाला हुआ, और सत्तर परसेंट इसमें कंपोस्ट मिली है। तो इससे मिला के हम ये खाद तैयार किया हूँ। तो इसमें जब हम रिपोर्टिंग करते हैं तो ध्यान से देखिएगा, हम इसके जो ऊपर का नाजुक डाली होता है वो तोड़ देते हैं, तोड़ के अलग कर देते हैं। ये क्यों करते हैं उसके बारे में हम बाद में बताएंगे, पहले ध्यान से देखिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो स्किप करेगा तो हम जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, हम आपको जो बता रहे हैं वो समझ में नहीं आएगा और आप गलती गलती कर बैठेंगे। तो video को शेयर जरूर कीजिएगा। जैसे कि आपको ये दिखा रहा हूँ, ये हमने पॉट में डाला है, इसका जो ऊपर का जो डाली होता है हमने काट के फेंक दिया है। तो ये काटने काट के फेंकने से क्या होता है कि जो नीचे से जो दूसरा डाली उगेगा वो एकदम ठोस होके निकलेगा और बूझ भी अच्छा बनेगा, तो वो बोनसाई की तरह दिखेगा। अगर उसका ऊपर का हम हिस्सा काट के नहीं फेंकेंगे तो ये पेड़ की तरह ऊपर चला जाएगा।
तो दिखने से भद्दा दिखाई देगा और प्लांट फूल भी अच्छा नहीं खिलेगा, कली भी अच्छा नहीं खिलेगा, इसलिए हम उसको ऊपर में डाल के काट के फेंक देते हैं। तो आप लोगों ने बहुत से ऐसे फन ये फ्लोरिकल्चर वाला वीडियो आपने देखा है। तो कई लोग आप लोगों को सही टिप्स नहीं बताता है, तो हमारा ये हमने ये तोड़ के फेंका है। हम हम अपना जो प्रैक्टिकल जो होता है, हम जिस तरह से हम प्लांट को तैयार करते हैं उसी के हिसाब से हम आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि हमारा यहाँ ऑर्गेनिक हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक माल मॉल से तैयार किया होता है। जैसे कि आप लोगों को कौन सी स्टेट से हो कमेंट करके बताइएगा। आपने अपना स्टेट का अपना अपना वेदर होता है, तो उसी हिसाब से आपको इसमें केमिकल भी यूज करना होता है। ये नहीं है कि इसमें केमिकल बिल्कुल नहीं डलेगा। हमारे यहाँ नर्सरी में नहीं डलता है, मगर जब ये बाहर यहाँ से बाहर होके जाता है, आसाम, गुजरात, गुवाहाटी, इन जगह में जाने के बाद हमारे क्लाइमेट और वहाँ के क्लाइमेट नहीं मिलता है, तो वहाँ के वहाँ के हिसाब से इसमें कुछ केमिकल्स डालना होता है। इसको खाद मिट्टी अलग से देना पड़ता है, इसका प्रोटीन विटामिन भी देना पड़ता है। मगर अभी हमारा जो जब हमारे यहाँ नर्सरी में होता है दार्जिलिंग में, इसमें कुछ कुछ केमिकल की देने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो हमारा यहाँ जब बाहर जाता है तो हंड्रेड परसेंट नेचुरल प्लांट होता है। इसमें आपको अभी तक हमने तैयार लगभग पंद्रह सौ से ज़्यादा हमने प्लांट रिपोर्टिंग कर चुका हूँ। तो अभी भी हमारा पास बहुत से है। अगले साल आपको फिर यहाँ पे माल ये कैमिलिया जिला लेने आओगे तो आपको क्वांटिटी में मिलेगा, कम रेट में मिलेगा। और जो बालूए आपको दिखाई दे रहा है उधर में, उसमें हम कटिंग डालते हैं।
गर्दैछ।
तो इस सीजन का ये अजिलिया
अँ मारेको।
ये जुलाई अगस्त में तैयार होके निकलेगा, नवंबर दिसंबर भी तक भी रहेगा। तो इसमें ऊपर आपको जो सफ़ेद सफ़ेद दिखा ये बलुआ है, आपको हम झूठ नहीं बोल रहे, इसमें बलुआ भी मिक्स किया है। और ये कंपोस्ट मोल सेवेंटी परसेंट है, इसमें बलुआ दस परसेंट है। तो आपको यहाँ जो मट्टी है वो मट्टी बीस परसेंट डालते हैं हम इस प्लांट में। तो ये बीस परसेंट मट्टी ये डाला हुआ है। तो आप लोगों को भी इसी तरह आपको पॉट में तीनों चीज़ों को मिला के एक ठोस माल तैयार करना होता है।
तो हमने ये पूरा बालू में कटिंग डाला हुआ है, तो हंड्रेड परसेंट सक्सेस हुआ है। अगर आप लोगों को कटिंग डालते समय अगर आपका ये प्लांट सक्सेस नहीं होता है तो हम आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम इसका भी एक वीडियो बना के आपको दूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thank you so much.